नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। मार्गशीर्ष का महीना हिंदू कैलेंडर का नवा महीना होता है। मार्गशीर्ष का महीना भगवान विष्णु का सबसे प्रिय माह माना जाता है, जिसे Aghan ka mahina भी कहते हैं। मार्गशीर्ष माह 1 दिसंबर 2020 से 30 दिसंबर 2020 तक रहेगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस माह में क्या करें और क्या ना करें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। पुराणों के अनुसार विधि विधान से अगहन माह में शंख की पूजा करनी चाहिए। जिस प्रकार सभी देव देवी देवताओं की पूजा की जाती है, वैसे ही शंख का भी पूजा करें। इस माह में साधारण शंख की पूजा भी पंचजन्य शंख की पूजा के समान फल देता है। इस पूरे महीने में जीरे का सेवन नहीं करना चाहिए। वहीं इस पूरे महीने में भगवान का ध्यान करना चाहिए। इस महीने देर तक सोने की गलती ना करें, बल्कि सुबह सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो लें। इसके साथ ही इस पूरे माह दिन में सोने की भी गलती ना करें। दिन में सोना इस माह में वर्जित माना गया है। अगहन माह में मंगल कार्य विशेष फलदायी होते हैं। इस पूरे महीने श्री कृष्ण की उपासना और पवित्र नदियों में स्नान का विशेष शुभ होता है। इस महीने में संतान के लिए वरदान बहुत सरलता से मिलता है। साथ ही चंद्रमा से अमृत तत्व की प्राप्ति भी होती है। इस महीने में कीर्तन करने का फल भी अमोघ होता है। अगहन माह के पूरे महीने नित्य गीता का पाठ अवश्य करें। जहाँ तक संभव हो भगवान कृष्ण की उपासना करें। तुलसी के पत्तों का भोग लगाएं और उसे प्रसाद की तरह ग्रहण करें। इस पूरे महीने ओम नमः भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहें। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।